स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर महर्षि वाल्मिकी हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? A Varanasi, B Gorakhpur, C Ayodhya, D Mathura. Answer C Ayodhya. Explanation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में महर्षि वाल्मिकी हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। इस हवाई अड्डे के चरण एक को 1450 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से विकसित किया गया है। इस हवाई अड्डे के टर्मिनल भवन का क्षेत्रफल 6500 वर्ग मीटर होगा। ये सालाना लगभग 10 लाख यात्रियों को सेवा प्रदान करेगा। अगला प्रश्न।
हाल ही में सरकार द्वारा लॉन्च किया गया PRERANA क्या है? ए. एक नया खेल गतिविधि कार्यक्रम, बी. एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम, सी. एक सरकारी रोजगार योजना, डी. एक छात्रवृत्ति पहल। आंसर बी. एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम। एक्सप्लेनेशन। PRERANA भारतीय शिक्षा प्रणाली के सिद्धांतों और मूल्य आधारित शिक्षा के दर्शन के अनुरूप है, जैसा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में उल्लिखित है। PRERANA का मुख्य फोकस विद्यार्थियों में नेतृत्व गुणों का विकास करना है। अगला प्रश्न।
हाल ही में किस ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज ने एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? A. Mitchell Starc, B. David Warner, C. Alex Carey, D. Cameron Green. Answer B. David Warner. Explanation. ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज David warner ने एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। इससे पहले David warner ने टेस्ट करियर से भी संन्यास की घोषणा की थी। David warner ऑस्ट्रेलियाई वनडे इतिहास में छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी है। वार्नर ने अपने 161 एकदिवसीय मैचों में 6,932 रन बनाए, जिसमें 22 शतक भी शामिल हैं। अगला प्रश्न। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में राष्ट्रीय सहकारी डेयरी संघ कार्यालय के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी है? A गांधीनगर, B Jaipur, C Lucknow, D Palanpur. Answer A गांधीनगर. Explanation. केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गांधीनगर में राष्ट्रीय सहकारी डेयरी संघ कार्यालय के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी है। इस कार्यक्रम के दौरान अमित शाह ने 25 भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 37 विजेताओं को एनसीडीएफआई ई मार्केट पुरस्कार भी प्रदान किए। कर्नाटक मिल्क फेडरेशन नंदिनी, दिल्ली में मदर डेयरी और तमिलनाडु में एविन डेयरी प्लेटफॉर्म पर कारोबार के मामले में एनसीडीएफआई ई मार्केट अवार्ड्स के शीर्ष तीन विजेता थे। अगला प्रश्न।
इंडिया इंटरनेशनल ज्वैलरी ट्रेड शो का 16वां संस्करण कहां आयोजित हो रहा है? A New Delhi, B Pune, C Chennai, D Mumbai. Answer D Mumbai. Explanation. केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने 4 जनवरी 2024 को मुंबई में इंडिया इंटरनेशनल ज्वैलरी ट्रेड शो IIJS 2024 का उद्घाटन किया। ये ट्रेड शो 4 से 7 जनवरी तक Jio world convention centre BKC में और 5 से 8 जनवरी तक बॉम्बे एग्जीबिशन सेंटर गोरेगांव में आयोजित की जाएगी। श्री गोयल ने इस बात पर जोर दिया कि फैशन और आभूषणों का संयोजन भारत को दुनिया भर में एक पसंदीदा विवाह स्थल के रूप में स्थापित कर सकता है।